तो मटर जैसे ही मार्केट में मिलना शुरू हो जाता है तो सबसे पहले दिमाग में ख्याल आता है chuda matar का। तो आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से बनने वाला Bihari chuda matar की रेसिपी, जो खाने में काफ़ी टेस्टी होता है और बनाना इसको बिल्कुल आसान होता है और इसको मैंने बिल्कुल आसान तरीके से बनाया है। तो वीडियो हमारे लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की हर जानकारी आपको सबसे पहले देखने को मिले। बहुत ही टेस्टी chuda matar होता है फ्रेंड्स, आप एक बार बना कर देखिए, आपको खा के मज़ा आ जाएगा। तो चाय के साथ झटपट से ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए। तो चलिए हम भी शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले गैस पे रखेंगे कढ़ाई और यहाँ पे देखिए हमने कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें डाल देते हैं एक बड़े चम्मच तेल। तो तेल हमने डाल दिया है, अच्छे से इसको गर्म होने देना है। सबसे पहले हम दो कप हमने पोहा लिया है, जो मार्केट में आसानी से आपको मिल जाता है। तो इसको डाल देंगे इसमें और अच्छी तरह से इसको क्रिस्पी होने तक हमें इसको भूनना है। तो आप बिना तेल के भी यहाँ पे भून सकते हैं। तो तेल अगर आप ज़्यादा नहीं खाना पसंद करते हैं तो कम तेल में भी आप इसको भून सकते हैं। तो देखिए इसको चलाते हुए लगातार अच्छे से भूनना है। तो उससे पहले थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे और थोड़ा सा नमक हम बाद में डाल देंगे। इससे चूड़ा जो है क्रिस्पी होता है। ये देखिए चूड़ा भून के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो जब भी इस तरह से chuda matar आप बिहारी बनाएं तो आप इस तरह से चूड़ा को पहले क्रिस्पी कर लें। इस तरह से खाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप साथ ही में मटर के साथ डालते हैं अगर चूड़ा, तो उस तरह से चूड़ा अच्छा नहीं बनता है। तो इस बात का ध्यान रखें। तो देखिए हमने इसमें डेढ़ चम्मच तेल डाल दिया है। तो मैं यहाँ पे सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि chuda matar सरसों के तेल में काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। यहाँ पे हमने लहसुन और हरी मिर्च को बारीक बारीक काट के डाल दिया है। इसमें जो क्रंचीपन होता है ना लहसुन में फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी इस chuda matar में आता है। आप चाहें तो उस समय जब हमने लहसुन और हरी मिर्च डाली है उस टाइम पे आप प्याज भी डाल सकते हैं। तो आप मैंने इसमें प्याज का इस्तेमाल नहीं करी है। तो यहाँ पे देखिए मटर हमने डाल दिया है। तो ताज़ा मटर हमने आधा कप लिया था। साथ ही में डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। पहले भी हमने चूड़ा में नमक डाला हुआ था, तो इसके हिसाब से ही आप इसमें नमक ऐड करें, कम ज़्यादा जितना आप पसंद करते हो। और अच्छे तरह से मटर को एक से दो मिनट लगता है फ्रेंड्स। और ये देखिए आप चाहें तो ढक करके भी पका सकते हैं, क्योंकि मटर जो है थोड़ा सा छटकता है तो ये देखिए ऊपर आ रहा है। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, कलर के लिए है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो हल, हल्दी जो है केवल कलर के लिए हमने इसमें इस्तेमाल करी है, देखने में थोड़ा सा काफ़ी सुंदर लगेगा chuda matar. अब इसमें डाल देते हैं जो चूड़ा हमने भून के रखा था। तो इस सारे प्रोसेस आपको करने के बाद चूड़ा को ज़्यादा भूनना नहीं पड़ता है, अच्छे से इसको मिला लीजिए और इसके बाद एक से दो मिनट इसको हाई फ्लेम पर भून लीजिए। और ये लीजिए आपका करारा क्रिस्पी बिहारी chuda matar रेडी है। तो गैस को बंद कर देते हैं और इसको सर्व कर लेते हैं। तो बहुत ही टेस्टी बना है फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर बना करके इसको देखिएगा। आप ना बाकी सारे जो पोहा खाते हैं, chuda matar खाते हैं वो भूल जाएंगे और बिहारी चूड़ा ही खाना पसंद करेंगे। तो आप एक बार ज़रूर इसको बना करके खाइएगा चाय के साथ गर्मा गर्म, और बिल्कुल आसान सी रेसिपी है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। और पूरा वीडियो ज़रूर हमारा देखिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो आप भी ज़रूर इस तरह से सर्दी के मौसम में chuda matar बनाकर खाइए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी।